हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का video है वो हमारा जो लारावेल की सीरीज़ में हम ब्लॉग बना रहे हैं उसका सेवेंथ video है। सिक्स वीडियोस हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, जहाँ पे हम लोगों ने देखा कि कैसे हम जो हमारा टेम्पलेट है उसको हम कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे एडमिन पैनल सेटअप करेंगे, कैसे एडमिन पैनल से हम पोस्ट ऐड करेंगे। और लास्ट video में मैंने आपको ये बताया था कि कैसे हम जो हमारा फ्रंट एंड का टेम्पलेट है उसको integrate करेंगे, कैसे फ्रंट एंड का हम पेज बनाएंगे और हमारा जो पोस्ट का पेज है उसको हम बनाएंगे। लास्ट video में हमारी कुछ चीज़ें रह गई थी, जैसे कि एक तो हमारा ये रह गया था कि जब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा आईडी जा रहा है। हमें एक तो ये चीज़ चाहिए कि यहाँ पे स्लग जाए। सेकंड चीज़, हमें यहाँ पे एक चीज़ और चाहिए कि यहाँ पे कुछ एक पेज का ऑप्शन हो। जब भी हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा पेज से डेटा आए। ये दो चीज़ें जो है हमारी यहाँ पे पेंडिंग है। तो क्या करते हैं, सबसे पहले एक तो हम जो हमारा पोस्ट ऐड होता है यहाँ पे हम एक स्लग का ऑप्शन डाल देते हैं। सबसे पहला काम तो हम ये करते हैं। इसी के लिए डेटाबेस में भी एक अपडेट करना पड़ेगा और वो ये होगा कि हमें जो हमारा पोस्ट का टेबल है यहाँ पे एक स्लग और ऐड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एक टाइटल के बाद ऐड कर देता हूँ स्लग, SLUG 255। तो ये हमारा एक ऑल्टर क्वेरी यहाँ पे बन गया। यहाँ पे एक स्लग के लिए ऑप्शन दे देते हैं, तो इसके लिए चलते हैं व्यू में, फ्रंट एडमिन में चलते हैं। सबसे पहले एडमिन में पोस्ट, पोस्ट में हम लोग ये जो दोनों व्यू हैं इन्हें ओपन कर लेते हैं। लिस्ट को मैं ओपन नहीं करता हूं क्योंकि मुझे वहां पे ये डालना नहीं है। और यहाँ पे मैं ये कॉपी करता हूं और यहाँ पे डाल देते हैं स्लग। हर जगह पे मैं चेंज कर देता हूं, स्लग स्लग स्लग। चलिए ये हमारा यहाँ पे सॉर्ट हो गया। सेम टू सेम चीज कॉपी करके मैं जो एडिट का हमने पेज बनाया था मैं यहाँ पे भी डाल देता हूँ। बस यहाँ पे वैल्यू में भी खाली स्लग आ जाएगा। ये हमारे पेजेस बन गए। इसके बाद हमें कहाँ चलना पड़ेगा, हमें चलना पड़ेगा हमारे कंट्रोलर में। कंट्रोलर के लिए चलेंगे ऐप पे, ऐप के बाद HTTP controller admin, और यहां से चलते हैं पोस्ट के कंट्रोलर में। तो यहां पे चीजें चेंज कर देते हैं।
स्लग रिक्वायर्ड है। इसी के साथ साथ अगर आपको ध्यान हो तो हमने पेज में भी यही चीज ऐड करी थी कि जो हमारा पेज है वो यूनिक होना चाहिए। यहाँ पे भी हमने स्लग के टाइम पे एक वैलिडेशन लगाया था, तो ये सेम टू सेम वैलिडेशन मैं यहाँ डाल देता हूँ। चलिए ये हमारा ऐड हो गया। यहाँ पे हमें स्लग चाहिए तो मैं इधर ये ले लेता हूँ और इसको कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे आ गया हमारा एडिट के टाइम पे डेटा इधर आ गया हमारा, यहाँ पे भी मैं इसे डाल देता हूँ। अपडेट के टाइम पे मैं ये हटा दे रहा हूँ और इधर भी डाल देते हैं स्लग। चलिए हर जगह पे हमारा अपडेट हो गया, बस हमारा यहाँ पे ये पोस्ट होगा। रीलोड करेंगे एक बार तो हमारा यहाँ पे स्लग आ गया। पोस्ट में चलते हैं, किसी पोस्ट को एडिट कर लेते हैं। यहाँ पे स्लग आ रहा है और क्लिक करेंगे तो ये रिक्वायर्ड है स्लग, तो यहाँ पे मैं जस्ट इतना सा डाल देता हूँ, मैन मस्ट एक्सप्लोर। स्लग हमारा ऐड हो गया होपफुली। एक बार डेटाबेस में देख लेते हैं, आ गया आ गया। अब अगर कोई नया पोस्ट मैंने सेम स्लग से डाल दिया, डिस्क्रिप्शन यहाँ पे कुछ भी डाल देते हैं, एक कोई डेट सेलेक्ट कर लेते हैं, जो भी डेट इमेज कोई आ रही है, लेट्स से ये कुछ एक इमेज है, मैं इसे सेलेक्ट कर देता हूँ, सेव करते हैं तो ये बताएगा स्लग ऑलरेडी यूज हो चुका है। चलिए ये हमारा काम हो गया। अब एक काम करते हैं, जो हमने सेकंड पोस्ट बनाया था इसका भी स्लग अपडेट कर देते हैं, एडिट। चलिए ये दोनों के दोनों हमारे स्लग यहाँ पे अपडेट हो गए। अब चलते हैं हमारे फ्रंट एंड में। फ्रंट एंड पे भी हमें स्लग को रिट्राइव करना पड़ेगा, तो मैं फिर से चलता हूँ कंट्रोलर फ्रंट में, पोस्ट में, देखते हैं कि कंट्रोलर में हमने कुछ रिट्राइव किया था ऐसा नहीं। आ, यहाँ पे तो हमने कुछ भी डेटा ऐसा रिट्राइव किया नहीं है, जो भी कंडीशन लगी है हमारे फ्रंट एंड पे लगी हुई है। तो हम चलते हैं रिसोर्स, व्यू, फ्रंट और होम में। यहाँ पे अब यहाँ पे जब कोई डिटेल पे क्लिक करता है तो हम उसको स्लग को यहाँ पास करा देंगे। अब ये स्लग कहाँ जाएगा? ये जाएगा कंट्रोलर को हिट करेगा। तो मैं एक बार कंट्रोलर को भी ओपन कर लेता हूँ। कंट्रोलर फ्रंट पोस्ट। अब क्या होगा, जब भी कोई डिटेल पे जाएगा तो ये चेक कराएगा स्लग से। आईडी ही रहने देते हैं हम यहाँ पे, पर हम चेक यहाँ पे स्लग से कराएंगे। देखिए रीलोड करते हैं एक बार। अब देखिए जब भी आप माउस ओवर करेंगे तो आपको स्लग पास हो रहा है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका ये चीज यहाँ पे आ गई। तो यहाँ पे जो हमारा ये स्लग का और ये डिटेल वाला था ये तो हो गया सॉर्ट। अगली चीज हमारी यहाँ पे ये है कि हमने कुछ पेजेस भी बनाए हैं, वो पेजेस भी हमारे यहाँ पे आने चाहिए टॉप पे। तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए हमें चलना पड़ेगा, हम्म, हम चलते हैं हमारे जो हमारा टॉप का सेक्शन है वो हमारा कहाँ से आता है, वो आता है हमारा लेआउट से, फ्रंट लेआउट। ये रहा हमारा सेक्शन। अब यहाँ पे हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि हम लेआउट में यहाँ पे जो हमारे बाकी के पेजेस बने हैं वो हम यहाँ पे ले आए। एक तरीका और जो सबसे सिंपल है वो तो आपका यही है कि आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से अपने पेजेस डाल सकते हैं। जैसे कि हमें पता है कि हमारे पास सिस्टम में क्या पेजेस हैं, एक अबाउट अस है। स्लग क्या हो जाएगा, स्लग हो जाएगा पेज स्लैश अबाउट अस। यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमने जो एडमिन पैनल में पेजेस बनाए हैं वो हम यहाँ डाल दे रहे हैं। रीलोड करेंगे तो आपका ये पेज आ गया। अब जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा तो फिलहाल तो ये पेज नॉट फाउंड बोलेगा, पर इसको यहाँ पे ये पेज को दिखा देगा। तो यहाँ से तो हम लोग बैक कर लेते हैं फिलहाल। अब सबसे पहली चीज तो ये है कि जो हमने पेजेस बनाए हैं वो हमारे यहाँ पे टॉप नेविगेशन में आएंगे कैसे। जो मैंने आपको ये बताया ये तो स्टैटिक तरीका हो गया, क्योंकि यहाँ तो आपको पहले एडमिन पैनल में पेजेस ऐड करने पड़ेंगे फिर यहाँ पे डालने पड़ेंगे। तो यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करने के आपके पास बहुत सारे तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि हमारे पास जो ये, अ, पोस्ट नाम से हमने यहाँ पे हमारा एक व्यू बनाया है, इसमें हम एक फंक्शन बना सकते हैं और उसको चाहे तो हम हमारे जो व्यू है वहां पे कॉल करा सकते हैं। ये कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरी टेम्पलेट्स खुली हुई है एडमिन की, मैं इन्हें बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि हम एक फंक्शन बना सकते हैं। लेट्स से इसको बोल सकते हैं कि हमारा, आ, पेज अंडरस्कोर मेन्यू। अगर हमें एक फंक्शन, लेट्स से हम एक सिंपल फंक्शन बनाया हमने टेस्ट, इको टेस्ट, अगर हमें इस फंक्शन को हमारे ये टेम्पलेट से कॉल कराना है लेआउट डॉट ब्लेड से, तो इसको कैसे करा सकते हैं? तो क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले तो हम चलते हैं और जो हमारा ये हमने टेम्पलेट बनाया है इसका जो नेम स्पेस है उसे यूज कर लेते हैं। तो नेम स्पेस के लिए मैं ये ऐड कर देता हूँ फ्रंट स्लैश पोस्ट। एक बार रीलोड करके देखेंगे, यहाँ तक चल रहा है, बराबर है। इसके बाद हमें इसको यूज करना है, तो हम लिख सकते हैं पोस्ट और इस फंक्शन का नाम, लेट्स से पेज मेन्यू। देखते हैं अभी क्या एरर आएगी। हम्म, यहाँ पे एरर आनी चाहिए थी, ये एरर क्यों नहीं आई? हमने बोला use this, this app HTTP controller front post और हमने इसको यूज किया। ये आइडियली यहाँ पे एरर आनी चाहिए थी। एक काम करते हैं, चलते हैं D C D Laravel C D blog. Actually मुझे ये देखना है कि ये शायद जो चेंजेस हैं वो मेरे व्यू में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं, राइट। तो ये कई बार क्या होता है कि कैशिंग की वजह से ऐसा हो जाता है, तो हम यहाँ पे क्लियर कर देते हैं इसे कैशिंग को। PHP artisan, PHP artisan view cache। तो ये क्या करेगा, जैसे ही अभी रीलोड करेंगे तो ये यहाँ पे एक एरर दे देगा और ये बताएगा कि हमारा यहाँ पे कुछ एरर है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको बेसिकली यहाँ से मेरा ये हटा के PHP का कोड ही यूज कर लेता हूँ, ये यहाँ बराबर चलेगा। अभी बस दिक्कत ये आएगी कि हमारा जो फंक्शन है इसको हमें एक तो करना पड़ेगा पब्लिक और करना पड़ेगा स्टैटिक, तभी ये स्टैटिक, तभी ये आप फ्रंट एंड के अपने व्यू से इसे कॉल करा सकते हैं। देखिए आपका टेस्ट आ गया यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, इसको हटा देते हैं फिलहाल, या इसको पड़े रहने देते हैं। यहाँ पे हमारा काम ये हो जाएगा, हमारी पोस्ट का, आ, पेज का सॉरी सारा डेटा रिट्राइव करना। तो हम आए एक बार डेटाबेस में चलते हैं, टेबल का नाम क्या है चेक कर लेते हैं। टेबल है हमारी पेजेस, तो हमने बोला पेजेस के अंदर हमें डेटा निकाल के दे दिया जाए। पेजेस के अंदर जहां पे स्टेटस बराबर वन है।
और ये डेटा हमें रिटर्न करके दे दिया जाए। एक बार चलते हैं इधर, और अगर मैं यहाँ पे बोलूं result is equal to this, और अब अगर मैं प्रिंट अंडरस्कोर आर कराऊं रिजल्ट को इको प्री, तो रीलोड करके देखें क्या आएगा यहाँ पे। आप यहाँ पे देखें तो सारा का सारा आपको जो डेटा था वो आ गया यहाँ पे। अब फॉर ईच लूप की हेल्प से हम इसे कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं अब हमारा जो नॉर्मल ब्लेड है उसी को एक बार यूज करके देखता हूँ एज लिस्ट, और इसको हमें फॉर ईच में डालना है, at the rate for each, और यहाँ डाल देते हैं at the rate end for each. एक बार रीलोड करके देखते हैं इसे, देखिए ये आ रहा है बराबर। तो अब हम एक तो इसका नाम चेंज कर देते हैं, डेटाबेस में देख लेते हैं क्या है, नेम है, तो यहाँ हम डाल देते हैं डॉलर लिस्ट और इधर कर देते हैं नेम, और कॉपी करके यहाँ कर देते हैं स्लग। अच्छा ये इधर ऑलरेडी है तो इसको डॉट स्लग कर देते हैं। रीलोड करेंगे तो ये पेजेस आ गए। जब आप माउस ओवर करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे क्या है, जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा तो ये भेजेगा हमें एक पेज नाम के फंक्शन पे। तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, एक पेज के लिए बना लेता हूँ। हमने पेज बना लिया यहाँ पे, हमने बोला कि पेजेस टेबल में जाओ और जिसका आईडी स्लग बराबर आईडी है वो डेटा रिटर्न करके पेज में डाल दो। अब इसके लिए एक पेज नाम की टेम्पलेट की जरूरत पड़ेगी, तो हम चलते हैं ऐप। अच्छा इससे पहले भी हमें राउट में चलना पड़ेगा क्योंकि राउट तो हमने बनाया नहीं है इसके लिए कोई। तो मैं यहाँ पे एक राउट बना लेता हूँ। अच्छा राउट तो ये बाहर भी अवेलेबल रहेगा, तो कॉपी कर लेते हैं, इसको बोल देते हैं पेज पे पोस्ट के अंदर पेज, एक पेज नाम से बना लेते हैं। यहाँ पे temp view resource view front, इसकी कॉपी कर लेते हैं और इसे कर देते हैं पेज। चलिए यहाँ पे आ गया आपका टाइटल, यहाँ पे आ गया टाइटल, कंटेनर में हम लोग डाल देते हैं इसका डेटा यानी कि डिस्क्रिप्शन।
होपफुली अभी ये चलेगा प्रॉपर। फिलहाल तो आ गई एरर। एरर कहाँ पे आई है? ब्लेड में आई है, टाइटल नहीं मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने नेम डाला है। चलिए, तो ये आपका अबाउट अस का जो पेज था वो आ गया। यहाँ से आपका जो सर्विसेज का पेज है वो बन गया। तो जो पेजेस थे वो हमारे यहाँ पे हो गए कंप्लीट। सो फाइनली अगर आप एक सिंपल लेवल पे देखते हैं तो हमारा ब्लॉग जो है वो यहाँ पे बन जाता है। फ्रेंड्स, बहुत डिटेल लेवल पे मैंने ये ब्लॉग एक्सप्लेन नहीं किया है, मुझे कमेंट्स ऑलरेडी आए हैं बहुत सारी फंक्शनैलिटी ऐड करने के लिए, पर ये जो प्रोजेक्ट था ब्लॉग वाला, इसको बनाने का जो मेरा मेन रीज़न था वो सिर्फ ये था कि आप लोगों को बताना कि लारावेल में अगर हमें टेम्पलेट्स रखनी होगी वो हम कहाँ रखेंगे, अलग-अलग फोल्डर्स में हम चीज़ें कहाँ रखेंगे। थोड़े टाइम बाद एक मैं बड़ा प्रोजेक्ट लेके आऊँगा जो डेफिनेटली जैसे हम लोगों ने ई कॉमर्स सीरीज बनाई है, फूड ऑर्डरिंग की सीरीज बनाई है, उतने ही एक बड़े मेजर लेवल पे प्रोजेक्ट होगा। लेकिन जो ब्लॉग वाला प्रोजेक्ट था उसको मैं भी यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। एक रीज़न और भी है कि क्या रहता है कि आ, कई सारे सब्सक्राइबर ऐसे होते हैं जो लारावेल में इंटरेस्टेड नहीं है, वो कोर PHP में इंटरेस्टेड है, या फिर कुछ ट्रिक्स देखना चाहते हैं, या फिर कुछ और देखना चाहते हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि अगर हम एक ही टॉपिक पे कंटिन्यूस वीडियो बनाते रहें तो कई बार बाकी लोग, बाकी लोगों को लगता है यार कि ये क्या चल रहा है, हमें तो ये चीज़ पसंद ही नहीं आ रही। इसीलिए मैं क्या करता हूँ कि टॉपिक को चेंज करता रहता हूँ, हर थोड़े थोड़े दिन बाद कुछ नया लाने की कोशिश करता हूँ। ज़्यादा डिटेल लेवल में मैंने आपको बताया नहीं जाएंगे। डेफिनेटली वीक में एक बार मैं कोशिश करूंगा कि एक या, एक या दो बार लारावेल के हम छोटे-छोटे टॉपिक्स कवर कर सके। जैसे कि एक सेपरेट video हमने बना लिया कि अगर हमें लारावेल में एजेक्स का यूज़ करना है तो हम कैसे करेंगे। इस तरीके के टॉपिक हम इंडिपेंडेंटली लेके आते रहेंगे जहां से हमारी चीज़ें क्लियर होती रहेंगी। नेक्स्ट video में हम लोग अगेन कोर PHP के बहुत सारी मुझे रिक्वेस्ट आई हुई है जो मैं अभी तक uh, नहीं कर पाया हूँ, मैं उनसे स्टार्ट करूंगा। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा ब्लॉग का सीरीज। हम लोगों ने बेसिक लेवल पे देखा, बिल्कुल एक ब्लॉग बनाना हो तो हम उसे कैसे बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप कि जो आ, मेरा ये सीरीज था ये आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई भी कहीं पे भी क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मुझे कमेंट डालिए, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा आपके इश्यू को रिजॉल्व कर सकूं। Source Code हमेशा की तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको, आपको मिलेगा। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप प्लीज़ उसे Subscribe भी कर लीजिए। Thank you.